सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो, हाय, सलाम, नमस्ते, आदाब। कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फ्रूट कस्टर्ड की रेसिपी। गर्मियों के इस मौसम में ठंडा ठंडा फ्रूट कस्टर्ड मिल जाए तो कहना ही क्या। पर आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर से देखिएगा, ताकि आप मेरी टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करके इस रेसिपी को ठीक वैसा ही बना पाए जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए बिना देर किए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रूट कस्टर्ड बनाने के लिए हमें जो सबसे पहले इंग्रेडिएंट लगेगा वो है दूध। यहाँ मैंने एक लीटर दूध लिया है और इस एक लीटर दूध में से ये आधी कटोरी दूध मैंने ऐसे ही ठंडा दूध निकाल लिया है। और यहाँ मैंने लिया है कस्टर्ड पाउडर, ये है वन फोर्थ कप और वन टेबल स्पून यहाँ पर हमें लगेगा मिल्क पाउडर। सिक्स टेबल स्पून यहाँ पर शुगर है वन के जी मिल्क के हिसाब से आप यहाँ पर सिक्स टेबल स्पून शुगर ले लें। साथ ही में कुछ फ्रूट्स हैं जिसे मैंने इस तरीके से छील लिया है और काट लिया है। तो ये है अनार और पपीता, अंगूर हैं ग्रीन वाले, चीकू हैं और साथ ही में ब्लैक वाले ग्रेप्स हैं। दो केले लिए हैं और एक सेब। इन्हें हम बाद में काटेंगे, अगर पहले काट के हम इसे रख देते हैं तो इनका कलर काला पड़ जाता है। तो जैसे हम कस्टर्ड की तैयारी करेंगे उस वक्त इसे इंस्टेंट काट लेंगे। साथ में जो दो मेन चीज़ें इसमें जाएंगी वो है वनीला एसेंस और यह है रोज़ एसेंस। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ मैंने गैस पर एक बर्तन रख दिया है और इसमें डालेंगे हम दूध। दूध डालकर गैस की फ्लेम को कर दिया है ऑन। अब हम इसे उबलने देंगे। तब तक करना क्या है, जो हमने ये दूध बचा कर रखा था इस दूध में इस कस्टर्ड पाउडर को मिला लेना है। और साथ ही में ये मिल्क पाउडर था वो भी यहीं डाल देंगे और इसे फेंट लेंगे। मिल्क पाउडर और कस्टर्ड पाउडर का दूध के साथ ये पेस्ट बनकर एकदम तैयार हो गया है। अब इसे करते हैं हम साइड और दूध को संभाल लेते हैं। देखें दूध में भी उबाली आ गई है। अब गैस की फ्लेम को एकदम कम कर देंगे और इस तरीके से इसे चलाएंगे। और उबाली आने के थोड़ी देर बाद में ही हमें जो कस्टर्ड पाउडर का हमने पेस्ट बनाकर रखा है उसमें से थोड़ा-थोड़ा इसमें डालते रहना है। चाहे तो स्पून की हेल्प से डाल दें, चाहे ऐसे ही, वैसे तो ये लिक्विड फॉर्म में है तो ऐसे ही डल जाएगा। और फिर इसे चलाते जाएं।
आधा हमने पहले डाल दिया है और आधे को हम अब डाल देते हैं। और एक हाथ से हमें इसे चलाना है। धीरे धीरे बस इस तरीके से हम चलाते जाएंगे और ये जो दूध है ना हमारा गाढ़ा होता चला जाएगा। ये देखें आप, बस इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए, तो आप लगातार इसे चलाते रहें। और इस तरीके से चलाते हुए हमें इसको कम से कम पाँच से दस मिनट पकाना है। पाँच से छः मिनट हो गई है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे शुगर और शुगर के साथ में भी इसको पका लेंगे। शुगर डालने से थोड़ा होता क्या है कि ये दूध जो है वो पतला हो जाता है, इसलिए हम लास्ट में एक बार डालेंगे और शुगर डालने के बाद भी इसे थोड़ी देर पकाना ही है। अब शुगर डालने के बाद में ही मैंने इसे तीन से चार मिनट पका लिया है और गैस की फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे। ये मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब इसे हम ठंडा होने देते हैं। अब मैं इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल देती हूँ और इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेती हूँ। ये कंपलसरी है, ये ट्रिक आप ज़रूर से इसके साथ में फॉलो करें ताकि आपका जो कस्टर्ड का टेक्सचर है काफ़ी अच्छा हो। मिक्सर ग्राइंडर में डाल के मैंने इसको एक बार चला लिया था और उसके कारण देखें ये कितना ज़्यादा स्मूथ बन गया है ना। ये सबसे अच्छा तरीका है, आप इसे ज़रूर से फॉलो करना अगर आपको अपना ये कस्टर्ड जो है ना एकदम क्रीमी और स्मूथ बनाना है तो आप एक बार जैसे ही ठंडा हो जाए बैटर उसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इस तरीके से चला लें थोड़ी देर। अब हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं वनीला एसेंस। तो कुछ बूंदें मैंने इस तरीके से वनीला एसेंस की ले ली हैं और थोड़ा बहुत ही यहाँ डाल देते हैं ये रोज़ एसेंस, बस काफ़ी है। और इसे चला लेते हैं। अब बस एक एक करके हम इसमें ये सारे फ्रूट डालते जाएंगे। तो सबसे पहले वो फ्रूट हम इसमें डालें जिनके काले होने के चांसेस हैं। तो ये बनाना डाल दिया, उसके बाद में एप्पल इसमें डाल देते हैं। ये ये बिल्कुल लास्ट में मैंने देखो इसीलिए काटी है और लास्ट में काटने का फ़ायदा यही हुआ कि अब तक इसका कलर वाइट है।
अब फटाफट इसमें डाल देते हैं ये पपीता। ये वो फ्रूट हैं जो इसमें सबसे ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और इनको खाने पर मज़ा आ जाता है। और उनमें से केला और चीकू तो मोस्ट हैं जिसमें बहुत अच्छे लगते हैं। ये डाल दिए मैंने इसमें। साथ ही इसमें डाल देते हैं ये अंगूर। दोनों तरीके के अंगूर डालेंगे। तीन से चार बज के ये भी डाल देते हैं। और साथ ही लास्ट में हम डालेंगे ये अनार। ये सारे फ्रूट इस तरीके के कलर के हमने लिए हैं जो इस कस्टर्ड को खूबसूरत भी बनाए। दिखने में भी तो अच्छा लगना चाहिए ना, कि ऐसा हो कि खाने में तो टेस्टी है ही, साथ में दिखने में भी टेस्टी हो। ये देखें आप। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में डाल लेते हैं। सब चीज़ें मिक्स हो गई हैं, अब इसे साइड में कर लेते हैं हम और ले लेते हैं सर्विंग बाउल। इस तरीके का बॉल हमने लिया है। अब हम इसे इसमें सर्व करते हैं। एकदम सर्विंग बाउल में डाल दिया है। अब बिना ड्राई फ्रूट्स के तो ये अधूरा है, तो ऊपर से हम डाल देते हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स की कतरन। ये लीजिए, इस तरीके से हमने डाल दी है।
तो इस तरीके से हमारा फ्रूट कस्टर्ड बनकर एकदम तैयार हो चुका है। आप तीन से चार घंटे इसे फ्रिज में रखिए और उसके बाद में ठंडा ठंडा फ्रूट कस्टर्ड इस गर्मियों के मौसम में एंजॉय कीजिए। और वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर से मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, साथ ही वीडियो को लाइक करना, आपके अपने चैनल Sona's Healthy Kitchen को सब्सक्राइब करना और दुआ में याद रखना। Thank you.